नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक एफएमसीजी कंपनी के बारे में, जिसका नाम आप पहले ही देख चुके हैं ITC. तो आज मैं ITC के बारे में बात करूँगा क्योंकि ITC से एक बहुत बड़ा ब्रेकिंग न्यूज यहाँ पे आ चुके हैं। साथ ही साथ कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट भी आने वाला है, अभी तक आया नहीं, तो उसका डेट कौन सा है उसके ऊपर भी बात करूँगा। और साथ ही साथ कंपनी और एक बोनस पॉइंट भी यहाँ पे मैं आपको देने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत कुछ यहाँ पे जानने को मौका मिलेगा। और इस स्टॉक में आप निवेश करके रखे हैं तो जरूर वीडियो को देखिए, और ना भी रखे हैं तो भी देखिए, क्योंकि आपको स्टॉक मार्केट में किसी भी स्टॉक को बाई करने से पहले उसके ऊपर जानकारी लेना होगा। तो इस स्टॉक के ऊपर आप निवेश करने के लिए सोच रहे हैं और फ्यूचर में भी आप सोच रहे, सोचेंगे तो पहले से ही आप इसके ऊपर जानकारी लेते जाइए। तो वीडियो शुरू करने से पहले ही कहूँगा, अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर दीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information and update चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे आज के दिन का मार्केट में बहुत वोलेटिलिटी था और करीबन वन परसेंट से भी ज़्यादा, वन पॉइंट फाइव परसेंट से भी ज़्यादा यहाँ पे गिरावट निफ्टी और सेंसेक्स में देखने को मिला। तो कल, अ, दो दिन में तो मार्केट अच्छा खासा चल रहा था और आज के दिन निफ्टी सेंसेक्स में, अ, भारी भरकम गिरावट भी देखने को मिला। तो इसीलिए यहाँ पे, यहाँ पे भी देखिए ITC में भी इतना ज़बरदस्त यहाँ पे अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं, क्योंकि ITC एक ऐसा कंपनी है जहाँ पे बहुत ज़्यादा वॉल्यूम होते रहते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे देखिए बहुत अप्स एंड डाउन भी आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इसका प्राइस रेंज देखिए एफएमसीजी जितने सारे कंपनी से इतने सस्ते में एफएमसीजी का कंपनी आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसका कंपनी कोई छोटा मोटा कंपनी नहीं है, इसका मार्केट कैपिटल कैपिटलाइजेशन देख लीजिए two lakhs eighty nine thousand crore से भी ज़्यादा, मतलब कितना बड़ा आप एक बार अंदाज़ा लगा लीजिएगा। तो कंपनी देखिए जो पाँच दिनों का चार्ट पैटर्न बना है, पाँच दिन में शानदार रैली दिखा है, शानदार सेवन परसेंट तक रिटर्न, बहुत दिनों के बाद इतना अच्छा खासा रिटर्न पाँच दिनों के अंदर मिला है इस कंपनी के ऊपर। क्योंकि आप पिछले, अ, एक साल की प्रीवियस भी आप देखेंगे तो पाँच दिन में इतना शानदार रैली आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो एक मंथ की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो एक मंथ में सिक्स परसेंट तक रिटर्न, सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो करीबन बारह परसेंट तक रिटर्न दे चुके हैं। और एक साल की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो ना के बराबर रिटर्न, मतलब एक साल में आपको रिटर्न कुछ भी नहीं मिला, एक परसेंट का रिटर्न, एक परसेंट रिटर्न में आपको क्या फायदा होगा। तो पाँच साल की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो पाँच साल में आपको नेगेटिव रिटर्न चौदह परसेंट तक नेगेटिविटी, और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो आपको यहाँ पे one thousand two hundred seventy eight percent का रिटर्न। देखिए कंपनी जब स्टार्ट हुआ था उसके बाद बहुत शानदार यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखाया था। अब उसके बाद क्या हुआ, कंपनी एक साइड बेसिस पैटर्न में चल रहा है। इसके पीछे जो कारण है, इसका मेन जो बिजनेस वो तंबाकू का बिजनेस, मतलब सिगरेट का बिजनेस। तो तंबाकू सिगरेट का बिजनेस के कारण ही इस कंपनी में ज़्यादातर बहुत सारे गवर्नमेंट रेस्ट्रिक्शन ले आते हैं, तो इसलिए इस कंपनी के ऊपर ज़्यादातर इंस्टीट्यूशन निवेश करना उतना सिक्योर नहीं मानते हैं, क्योंकि देखिए इसका ज़्यादातर रेवेन्यू सिगरेट से ही आते हैं। तो क्वार्टर टू का रिजल्ट आने वाला है, तो इसीलिए एक एक्सपेक्टेशन किया जा रहा है तो इस कंपनी में इस बार अच्छा खासा रिजल्ट होने वाला है, क्योंकि क्वार्टर थ्री का रिजल्ट अभी तक इस कंपनी ने पब्लिश नहीं किया, इसका रिजल्ट भी आने वाला है। तो चलो वो देख लेते हैं कौन सा डेट में इसका रिजल्ट आने वाला है। तो यहाँ पे एनएससी के साइट के ऊपर आ चुका हूँ, आप देख सकते हैं एनएससी का साइट में इसका हाई था 18 अक्टूबर में 265, इसका 52 वीक का हाई था और 52 वीक का लो जो था वो करीबन फोर्थ में नाइन वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। तो इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस आज के दिन में हुआ करीबन देखिए 43% तक डिलीवरी आज के दिन उठाया गया है। तो कंपनी का जो अनाउंसमेंट है, अनाउंसमेंट आप देख सकते हैं, कंपनी का जो अनाउंसमेंट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। फाइनेंशियल रिजल्ट कौन सा डेट में आने वाला है, थर्ड फरवरी। तो इस दि-, दिनों में दो बात होने वाला है, एक तो रिजल्ट भी आने वाला है, साथ ही साथ डिविडेंड भी आपको मिलने वाला है। देखिए ITC एक ऐसा कंपनी है जो आपको रिटर्न उतना खास नहीं देगा, मगर डिविडेंड आपको भर भर के देगा, डिविडेंड बोनस आपको भर भर के देगा। तो डिविडेंड कितना बार आपको दे चुके हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ट्वेंटी टू फरवरी में दिया था, ट्वेंटी जुलाई में दिया था, जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन में दिया था, पाँच रुपया, साढ़े पाँच रुपया, दस रुपया करके। उसके बाद फिर से एक बार डिविडेंड देने का अनाउंसमेंट होगा सेकेंड फरवरी में, सॉरी थर्ड फरवरी में। तो थर्ड फरवरी का डेट जरूर याद रखना, बहुत धमाका होने वाला है, क्योंकि रिजल्ट किस तरीके से होगा, साथ ही साथ इस कंपनी का डिविडेंड भी देने वाला है। तो रिजल्ट बहुत पॉजिटिव होने वाला है, इसी का अंदाजा लगाया जा रहा है। देखिए मैं इस मैं खुद एनालिसिस करके ये नहीं बता रहा हूँ कि रिजल्ट अच्छा खासा होगा। दिग्गज दिग्गज इन्वेस्टर और जो इंस्टीट्यूशन है उन्होंने खुद यहाँ पे बताया है। मैं आपको एक न्यूज़ के बारे में दिखा देता हूँ, चलो देख लीजिए। यहाँ पे ITC क्या क्वार्टर थ्री का रिव्यू, सॉरी प्रीव्यू। तो प्रीव्यू मतलब पहले ही एक अंदाजा लगाया जा रहा है कि सिगरेट मेकर में post up to 53% profit growth. देखिए सिगरेट मेकर मतलब ITC को एफएमसी, ITC एक्चुअली देखा जाए FMCG cigarette sorry FMCG sector में इसका नाम है। साथ ही साथ इस कंपनी ने ज़्यादातर जो रेवेन्यू ले आता है वो सिगरेट से ही ले आते हैं, तो इसीलिए इसको सिगरेट मेकर कंपनी भी बताया जा रहा है। तो 53% ग्रोथ होने वाला है, तो पहले से एक अंदाजा लगाया जा रहा है। तो अंदाजा किस किस हिसाब से लगाया जा रहा है वो भी देख लीजिए। यहाँ पे देखिए फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड मतलब FMCG company ITC is likely, मतलब एक अंदाजा लगाया जा रहा है, अ, मतलब अनुमान किया जा रहा है। तो अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ क्योंकि रिजल्ट क्या होगा किसी को पता नहीं। अगर पहले ही अ, जान जाते तो अ, वो तो मोनोपोली मतलब कुछ इंटरडे वाला ट्रेडिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे।
यहाँ पे देखिए delivery strong growth revenue and profit for the December quarter, मतलब दिसंबर क्वार्टर का स्ट्रॉन्ग मतलब प्रॉफिट अच्छा खासा होने का जो कारण है, यहाँ पे जितने सारे डिलीवरी उठाया जा रहा है, स्ट्रॉन्ग डिलीवरी उठाया जा रहा है, मैं अभी आपको दिखाया फिफ्टी परसेंट तक डिलीवरी आज के दिन भी उठाया गया, तो अच्छा खासा यहाँ पे डिलीवरी उठाया जा रहा है। इसका मतलब क्या है, पहले से अच्छा खासा डिलीवरी उठाया जा रहा है, उसका मतलब है कंपनी ने ज़बरदस्त रिजल्ट किया है, तो इसीलिए कंपनी भी भाग रहा है। मैं आपको चार्ट पैटर्न पहले क्यों दिखाया, पाँच दिन का चार्ट पैटर्न क्यों इस तरीके से भागा है, इसके पीछे कोई ना कोई तो रीज़न होगा। रीज़न कुछ नहीं है, रीज़न है एक्चुअली क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आने वाला है, रिजल्ट अच्छे खासा यहाँ पे होने वाला है, तो इसीलिए पहले से ही मार्केट को एक अंदाज़ा लग जाता है। तो इसीलिए देखिए बताया जा रहा है कि fifty six, fifty three percent year of year basis यहाँ पे ग्रोथ होने वाला है, मतलब और क्वार्टर बेसिस 46% तक ग्रोथ होने वाला है ईयर ऑफ ईयर। तो इस तरीके से जाम एक अनुमान लगाया जा रहा है, तो कैसे होगा और वो क्या होगा उसका पता नहीं। और ये सारे के सारे अनुमान कौन लगा रहा है आप देख सकते हैं, सेड एक्सिस सिक्योरिटीज, मतलब एक्सिस बैंक का जो सिक्योरिटीज डिपार्टमेंट है, मतलब जो म्यूचुअल फंड डिपार्टमेंट है, जो फंड, जो म्यूचुअल फंड कंपनी यहाँ पे अनुमान लगा रहा है। तो मेरे हिसाब से रिजल्ट देखने से पहले इस तरीके से न्यूज़ देखकर आप कोई भी stock में निवेश मत कर देना। आपको ITC में निवेश करना ही है तो थोड़ा सा होल्ड कर लीजिएगा, क्योंकि क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आने दीजिए, उसके बाद आपको लगे इस stock में निवेश करना चाहिए तो आप निवेश कर सकते हैं। तो उसके पहले मैं कंपनी के बारे में कुछ डिटेल्स डेटा भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए कंपनी कोई छोटा-मोटा कंपनी नहीं है, मैं पहले आपको बता चुका हूँ। करीबन two lakh eighty eight thousand crore का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। साथ ही साथ कंपनी का देखिए जो पीए रेशियो है वो भी देखिए सेक्टर पीए रेशियो 21 है और इस कंपनी का पीए रेशियो 20 है। तो ज़बरदस्त पीए रेशियो भी एक ठीक-ठाक लेवल में मुझे देखने को मिला है। कंपनी में सिर्फ सिर्फ देखिए यहाँ पे इनकम के ग्रोथ देखिए कितना शानदार यहाँ पे कंपनी ने रेवेन्यू कमाते हैं हर साल में इसका ग्रोथ, हर साल में। आप इसका चार्ट पैटर्न देखेंगे तो इस तरीके से चार्ट पैटर्न बनेंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं forty two thousand, forty three thousand, forty eight thousand, forty nine thousand, forty nine thousand. इसका मतलब क्या है, हर साल में कंपनी का रेवेन्यू बढ़ते जा रहा है। साथ ही साथ नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो नेट प्रॉफिट देखिए टेन थाउजेंड, इलेवन थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड और फिफ्टीन थाउजेंड और थर्टीन थाउजेंड। तो इसका जो नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट भी देखिए शानदार नेट प्रॉफिट हो रहा है। ऐसा नहीं हुआ कि कंपनी पिछले साल में ज़बरदस्त प्रॉफिट किया था और इस साल में उसका हाफ हो गया और दूसरा साल में फिर से बढ़ गया। तो इस तरीके से अप्स एंड डाउन लेकर नहीं चला है, कंपनी एक साइड बेसिस पैटर्न में धीरे-धीरे खुद को ग्रोथ कर रहा है। तो मैं इसीलिए इस कंपनी के ऊपर बहुत पॉजिटिव हूँ। इस कंपनी के ऊपर सिर्फ एक चीज़ मुझे थोड़ा सा नेगेटिविटी लगा, मगर इस तरीके से तो होता ही रहता है। इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न, प्रमोटर, कोई भी प्रमोटर यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। देखिए आप खुद देख लीजिए, यहाँ पे कोई भी प्रमोटर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो एफ I S देखिए कितना माल उठा के रखा, एफ I S देखिए पहले तो थर्टीन परसेंट था, अभी नाइन परसेंट है, क्योंकि एफ I S को पता है इस कंपनी से ज़्यादा रिटर्न उसको नहीं मिलने वाला, तो उसको अगर वो शॉर्ट टर्म के लिए निवेश करते हैं, उसको प्रॉफिट मिल जाता है तो पैसा निकाल लेते हैं, फिर से वो री इन्वेस्ट करते रहते हैं। तो डीआईएस के बारे में बात करूँ तो डीआईएस देखिए 43% होल्डिंग डीआईएस के पास है, मतलब डीआईएस ज़्यादातर होल्ड करके रखा। मुझे पता नहीं इस कंपनी में होल्ड करके उसको फ़ायदा क्या मिल रहा है, ऑब्वियसली मिल रहा होगा, नहीं तो इतना होल्डिंग क्यों करेगा। और उसके बाद देखिए 46% पब्लिक के पास है, तो पब्लिक तो इस कंपनी के ऊपर निवेश करेगा ही, क्योंकि उसको लगता है आ, सबसे बड़ी बात लार्ज कैप कंपनी है, दूसरा एफएमसीजी सेक्टर के दिग्गज कंपनी भी है, थर्ड थर्ड नंबर जो है कंपनी सिगरेट से बिजनेस करते हैं, सिगरेट सिगरेट से ज़्यादा रेवेन्यू आते हैं, तो इस कंपनी फ्यूचर के लिए ग्रोथ दे सकते हैं। तो इस सारे इन्फॉर्मेशन लेकर रिटर्न निवेशक निवेश करते हैं। मगर मेरे हिसाब से ITC कोई ख़राब कंपनी नहीं है, मगर इस कंपनी से रिटर्न आपको इतना अच्छा खासा नहीं मिलेगा, तो इसीलिए मैं इस कंपनी के ऊपर निवेश करने के लिए ज़रूर कहूँगा, मगर छोटा मोटा निवेश लगाइए, ज़्यादा निवेश मत करिए, क्योंकि देखिए इसका डेप्थ ऑफ इक्विटी एकदम ज़ीरो है। ये सबसे बड़ी पॉजिटिव है, सबसे बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है, सबसे बड़ी पॉजिटिविटी इस कंपनी के है कि इसके कोई भी कर्जा नहीं है, एकदम टोटली डेट फ्री है। तो इसको इस कंपनी के ऊपर आप कंसीडर कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए निवेश कर सकते हैं। देखिए अभी तो ये साइड बेसिस पैटर्न चल रहा है, मुझे लगता है फ्यूचर में अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो इस तरीके से फिर से एक बार रैली आपको देखने को मिल सकता है। तो कितना दिनों में मिलेगा, कितना सालों में मिलेगा, वो तो किसी को पता नहीं। तो फ्यूचर के लिए आप इस कंपनी के ऊपर बने रह सकते हैं, क्योंकि कंपनी ख़राब नहीं है, सिर्फ एक ही पॉइंट नेगेटिव है जो है कंपनी सिगारेट बनाते हैं। तो सिगारेट के ऊपर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन गवर्नमेंट लेते ले आते रहते हैं, तो इसीलिए कभी भी कोई रिस्ट्रिक्शन लग जाए तो कंपनी के तो stock में भारी भरकम गिरावट भी देखने को मिलेगा। तो मुझे लगता है इस stock में निवेश करने से पहले स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करना ही है तो छोटा मोटा अमाउंट लगाइए, ज़्यादा निवेश मत करिए। एफएमसीजी में आपको निवेश करना ही है तो बहुत सारे कंपनीज है उसके ऊपर ज़्यादा निवेश कर सकते हैं। आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नया stock लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।